नमस्कार दोस्तों भारती फेडिस यूटूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूं असो दोस्तों आज की वीडियो में बात करने वाले हैं दो सेटलाइट की अपडेट को लेकर तो पूरी जारकारी प्राथ करने के लिए आप सभी किर्प्या करके वीड करके आल वाले आप्सन पर दिश्ट के लिए जिरो कर दीजिए तकि मैं जैसे कोई अपडेट दूँ उसका नोडिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आप कोई भी अपडेट मिस ना कर सके बात करते हैं सबसे पहले डेडि फ्रेडिस कीजिए हां दोस्तों जी सी कटेगर आप से भी ले पाएंगे पूरे हपते अगली अपडेट भी डेडि फ्रेडिस के चैनल के बारे में ही है जहां दोस्तों चैनल का नाम है धेंचेक इस सतंता दिवस पर बीकेंड प्रोग्राम लेकर आ रहा है जहां पर आपको ब्लाक बास्टर मूबी देखने को मिलने वाल बाफ वली तो धिन्चक का यह सेड्स पर इस प्रकार से है जहां पर आपको सत्ता के शाटों दिन साम आपके साथ बदे ब्लाकबास्टर मूद भी देखने को मिलेंगी अब बात करते हैं अगले सेटलाइट के है जो की सीवेल का सेटलाइट है इसका नाम है असेया सेट सेवन यहाँ पर पर चार नये चैनल आइड हो गए हैं चलिया में दिखाता हूं इस फ्रेक्वेंसी पर आपको ये टीवी चैनल देखने के लिए मिल जाएगा दोस्तों अगला चैनल है बीनस टीवी यहाँ पर आप देख सकते हैं बीनस टीवी नाम का नय टीवी चैनल एड़ हो भिया है इसका ट्रांसपोंडर भिया से भी नोड कर सकते हैं 4146-5317 इसके साथ साथ दोस्तों जो तीसरा चैनल है उसका नाम है ये नियस चॉइस जहां पर आपको बाली बुट की मूद भी देखने को मिल जाएंगी इसकी भी प्रेक्वेंसी सेव है 4146-5317 दोस्तों चोथा यों आखिरी चैनल है इंटर्नल लाइफ टीवी ये चार नए चैनल इस सेटलाइट पर आएट कर दिये गये हैं सेटलाइट का नाम है एसिया सेट सेवन जो की 105.5 डिए इस पर चलता है सीवेंट का सेटलाइट है और 4 फिट के एंटरीने पर आसाने के साथ कबर भी किया जा सकता है तो दोस्तों यह कुछ अपडेट थी जिसे मैंने आप लोगों के साथ सेर किया वैसे जहार तक मेरी राय है एसिया 67 आप तभी लगाईए जब कोई उससे देखना रहा हो कि उलाव अकेले देखें क्योंकि इस पर आइड बहुत गंदे गंदे आते हैं फिलाल जो फिलियों में तता के लिए जय हिंद आप सेरे का बहुत बहुत धन्यवाद